हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, 3 अगस्त 2018 की Prelims Updater Series में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यूपीएससी के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। तो चलते हैं आज की हमारी डिस्कशन की तरफ। सबसे पहले जो आज न्यूज़ आई है मेन पेज पे, वो आई है ओबीसी कमीशन को लेकर। कंटेक्स्ट ये है कि अदर बैकवर्ड क्लास का जो कमीशन का बिल था वो लोकसभा से पारित है, वो कर दिया गया भारी बहुमत से। देखो अभी हमारे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट यह बनता है कि अदर बैकवर्ड क्लास के लिए जो कमीशन बिल लाया गया था वो क्यों लाया गया है, क्या उसके फीचर्स वगैरह वो हम देख लेते हैं। क्योंकि अभी इसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जे देने की बात है वो की जा रही थी, तो जब इसको संवैधानिक दर्जा मिल जाएगा तो उससे क्या क्या बेनिफिट होंगे और किस किस तरह की समस्याएं हैं उनसे सामना हमें करना पड़ रहा था पहले, वो समस्याएं अब नहीं रहेंगी। तो एक बार वो देखते हैं। सबसे पहले चीज़ हमें ये ध्यान रखनी है कि अगर ओबीसी जो कमीशन बनाने की बात की जा रही है, अगर वो संशोधन प्रॉपर हो जाता है तो वो 123वां संविधान संशोधन होगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि 123वें संविधान संशोधन के तहत अदर बैकवर्ड क्लास कमीशन है वो बनाने की बात है वो की गई और उसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा है वो देने की बात है यहाँ पे की गई है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि ओबीसी बैकवर्ड क्लास का जो कमीशन है उसको 123वें संविधान संशोधन के तहत कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा देने की बात है वो है। अभी तक देखो दर्जा मिला नहीं है, जब मिल जाएगा तो हमारे लिए इफेक्ट और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हो जाएगा। अब देखो बात ये की जाए कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा है वो दिया जाएगा, क्यों? क्योंकि जो अदर बैकवर्ड क्लासेस की जो अभी तक डिमांड वगैरह जो भी उनके इश्यूज वगैरह होते हैं उनको प्रॉपर ढंग से आरोप लग रहा है कि सुनवाई नहीं हो रही है, इसीलिए बात की जा रही है कि भाई इनको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दे दिया जाए ताकि सारा मामला ही खत्म हो जाए। अब हम ये देखते हैं कि अदर बैकवर्ड क्लास कमीशन को अगर कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दे दिया जाएगा तो उसके क्या क्या फ़ायदे होंगे वो हम देख लेते हैं। एक तो देखो फ़ायदा ये होगा कि जो भी पिछड़े हुए हैं अदर बैकवर्ड क्लास के अंदर उनको डेवलपमेंट करने के लिए गवर्नमेंट को ज़्यादा मशक्कत है वो नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि जब प्रॉपर रूल रेगुलेशन हो जाएंगे तो काफ़ी सहूलियत से काम है वो हो जाएगा। इसके साथ ही जो पिछड़े वर्ग हैं उनकी सिक्योरिटी की बात हो या फिर उनके सेफ्टी के लिए बात हो, वो सारे स्टेप हैं वो आराम से इस कमीशन के द्वारा उठाए जा सकेंगे। अदरवाइज जो ये था ना अदर बैकवर्ड कमीशन, इसकी बात है ना इतनी ज़्यादा सुनवाई उनकी सुनो नहीं जाती थी, केवल ढंग से हाँ ठीक है उन्होंने जो कुछ कह दिया रिकमेंड कर दिया बस ठीक है, मतलब ज़्यादा कुछ ध्यान नहीं दिया जाता था। क्यों? क्योंकि यह कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं थी इसलिए। अब आप खुद जानते हो कि अगर कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है उसकी बात की है कि हर बात की वैल्यू ज़्यादा होती है। जैसे कि आप ये मान लो कि तो यूपीएससी कोई बात कहती है या फिर कोई नॉर्मल कोई आम बॉडी है जैसे कि नीति आयोग है, तो बहुत फ़र्क होता है ना कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी की बात है उसकी थोड़ी वैल्यू और लेवल दोनों ही थोड़ी हाई लेवल पे होते हैं। तो इसी के साथ इसको क्या है सिविल राइट की तरह, सिविल कोर्ट की तरह पावर भी मिल जाएगी। देखो आरोप पहले ये लग रहा था कि जो ओबीसी के अंदर और भी जो काफ़ी सारे वर्ग आते हैं ना उनके साथ कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, उनको ढंग से रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिल पा रहा है, ना ही उनके साथ ट्रांसपेरेंसी के साथ कुछ काम हो रहा है। इसीलिए ये इस काम किया गया कि भाई इसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दिया जाता है ताकि इनकी सुनवाई हो किया जा सके। चलो आप कमेंट बॉक्स में ये बताना कि अभी तक जो अदर बैकवर्ड क्लास कमीशन है इसकी बातें हैं वो कौन सुनता है, नेशनल कमीशन और शेड्यूल्ड कास्ट सुनता है, नेशनल कमीशन और शेड्यूल्ड ट्राइब। ये आपको दोनों में से कमेंट बॉक्स में आंसर है वो देना है, क्योंकि इसके बारे में हमने काफ़ी पहले डिस्कस है वो भी किया था। अब हम देखते हैं यहाँ पे आगे आगे इसके नए फीचर्स ये हैं कि एक तो इनके पास जब सिविल कोर्ट की तरह पावर आ जाएगी अदर बैकवर्ड क्लास कमीशन के पास, तो ऑब्वियसली किसी को बुला के सम्मन कर सकेंगे, किसी भी पूरी जानकारी वगैरह वो ले सकेंगे, तो ये इनको एक बेनिफिट हो जाएगा। इसके साथ ही किसी को सिविल कोर्ट की तरह सजा है वो भी दे सकते हैं, और इनको जांच करने का जो दायरा है, इनकी जो बोल सकते हो कि इन्वेस्टिगेशन का जो दायरा है वो भी कहीं ना कहीं बढ़ जाएगा। तो ये भी एक बेनिफिट इसमें इंक्लूड है वो हो जाएगा। इसके साथ ही जो कुछ कास्ट वगैरह है अगर उनको सेंट्रल लिस्ट में शामिल करना होता है तो ये राइट भी अदर बैकवर्ड क्लास कमीशन के पास आ जाएगा। पहले जो हम बात करें, जब तक इसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा नहीं मिल रहा है तब तक क्या होता है कि कोई भी जाति या कास्ट वगैरह है उसको अगर सेंट्रल लिस्ट में शामिल करना है तो इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट पे सब कुछ डिपेंड है, वो करता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जैसे जाएगी वैसे होगा। बट जब इसे कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दे दिया जाएगा तो क्या होगा, कोई भी कास्ट को अगर सेंट्रल लिस्ट में शामिल करना नहीं करना, ये सारी पावर देखा जाए तो मैक्सिमम पावर है वो यहाँ पे बैकवर्ड कमीशन के पास ही रहने वाली है। तो ये कुछ बेनिफिट हो जाएंगे, मतलब ज़्यादा सिक्योरिटी होगी अदर बैकवर्ड क्लास के लिए बेसिकली फीचर्स ये, इसलिए यहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जे की बात है वो की जा रही है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। यहाँ पे एक तो संविधान संशोधन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कौन सा है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, तो वो हमने यहाँ पे देख लिया। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है क्रोमियम युक्त पानी को लेके। देखो कंटेक्स्ट ये है कि तमिलनाडु के अंदर सेंट्रल ग्राउंड वाटर जो बोर्ड है उसने भी सर्वे किया तो कुछ जो वहाँ पे जिले लगभग 5-6 के आसपास ऐसे जिले पाए गए हैं जहाँ पे क्रोमियम है वो काफ़ी भारी मात्रा में पाया गया है। अब हम देखते हैं कि क्रोमियम से कौन कौन सी डिजीज हैं वो हो सकती है, क्योंकि ये यहाँ पे हमारे लिए जनरल साइंस का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। तो यहाँ पे कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन यूपीएससी पूछ सकती है। देखो बात करें हम central ground water bureau board की, तो सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड है ये एक्चुअली क्या करता है, जो ग्राउंड वाटर होता है इसके लिए एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि इन्वेस्टिगेशन हो या इसके बारे में स्टेप है वो उठाता है। तो इसके द्वारा गाइडलाइन वगैरह भी जारी है वो की जाती हैं कि भाई पानी के अंदर आर्सेनिक की कितनी मात्रा होनी चाहिए, फ्लोराइड की कहाँ तक इनफ है, उससे ज़्यादा डेंजरस लेवल होता है। इसी तरीके से इन्होंने क्रोमियम का भी लेवल निकाल रखा है और क्रोमियम का लेवल ये है कि 1 लीटर पानी के अंदर मैक्सिमम 0.05 मिलीग्राम ही क्रोमियम वो हो सकता है। अगर 1 लीटर पानी में 0.05 मिलीग्राम से ज़्यादा क्रोमियम है, इसका मतलब वो पानी पीने लायक नहीं है, उससे हमें डिजीज़ें वो हो सकती हैं। ये बेसिकली इसकी गाइडलाइन है। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि जो ग्राउंड वाटर है उसके 1 लीटर के अंदर 0.05 मिलीग्राम पर लीटर ही क्रोमियम हो सकता है, इससे ज़्यादा अलाउ नहीं है, वो हमारी हेल्थ को नुकसान वो करता है। अब हम क्रोमियम के थोड़े फीचर देखते हैं। देखो क्रोमियम वो एक मेटल है, मेनली हैवी मेटल के नाम से इसे जाना जाता है और इसका जो मैक्सिमम यूज़ है वो होता है लेदर इंडस्ट्री में। लेदर इंडस्ट्री में जब लेदर या जो चमड़ा होता है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए इसका उसकी सफाई जो करनी होती है उसमें क्रोमियम का भारी मात्रा में यूज़ है वो बेसिकली होता है। इसके साथ जो पेंट इंडस्ट्री हो गई या फिर आप बोल सकते हो कि और भी तरह के जो वार्निश वगैरह बनाए जाते हैं उन इंडस्ट्री में इसका यूज़ है वो बेसिकली किया जाता है। और ये इसका जब भी पोल्यूशन लेवल फैलता है तो वो एक्चुअली पानी के द्वारा भी फैल सकता है, एयर के द्वारा भी फैल सकता है, ये फूड चेन के द्वारा भी फैल सकता है। इसके साथ हमारी जो सॉइल है उसमें भी कहीं ना कहीं ये फूड चेन में एंट्री वो कर लेता है सोइल की हेल्प से भी। तो मतलब हर जगह से स्प्रेड है वो हो सकता है। इससे डिजीज़ क्या होती है वो देखते हैं। देखो जब क्रोमियम युक्त पानी हम पीते हैं तो उससे क्या होता है, एक तो हमारा जो न्यूरो सिस्टम है वो कहीं ना कहीं इफेक्ट होता है, इसके साथ ही हमारे जीन है उसमें भी म्यूटेशन आ जाता है। तो ये बेसिकली इसके बड़े लार्ज लेवल पे इफेक्ट है वो देखे जाते हैं। तो मैक्सिमम जो आज के टाइम पे इसका इफेक्ट होता है क्रोमियम का वो होता है हमारे न्यूरो सिस्टम पे इफेक्ट है वो बढ़ता है, मतलब हमारा नर्वस सिस्टम है उस पर कहीं ना कहीं ये क्षतिग्रस्त है वो करता है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान है वो रखनी है। अब हम बात करें क्रोमियम की, तो क्रोमियम क्या होता है बेसिकली दो टाइप का होता है, एक अच्छा क्रोमियम और एक बुरा क्रोमियम। आप ऐसे याद रख सकते हो, जैसे पाकिस्तान कहता है ना कि एक अच्छा तालिबान होता है एक बुरा तालिबान होता है, सेम उसी तरीके से आप इसे देख लेना। एक को नाम तो बोल जाता है यहाँ पे ट्राइवेलेंट क्रोमियम और दूसरा होता है हेक्सावेलेंट क्रोमियम। देखो ट्राइवेलेंट जो क्रोमियम होता है ना उस जहरीला नहीं होता है, मतलब वो हमारी हेल्थ को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता, वो नॉन टॉक्सिक होता है, तो उससे कोई ज़्यादा इफेक्ट वो नहीं पड़ता। बात करें हम हेक्सावेलेंट क्रोमियम की, वो टॉक्सिक होता है और इसमें होता क्या है, ये कहीं ना कहीं ज़्यादा ह्यूमन हेल्थ को इफेक्ट करता है। जैसा मैंने आपको बताया कि हमारा जो नर्वस सिस्टम या न्यूरोलॉजी होती है इसको इफेक्ट करता है, इसके साथ ही हमारे जीन है उनमें एडिटिंग है उसमें म्यूटेशन है वो कर देता है। तो ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी है। जबकि बात करें हम हेक्सावेलेंट एक तरह से बोल सकते हैं, सॉरी हेक्सावेलेंट जो क्रोमियम है वो नॉर्मली नहीं पाया जाता है अर्थ पे। वो क्या होता है, हमारी जो मैन मेड एक्टिविटीज़ होती है ना, मतलब हम कोई भी ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं ह्यूमन के द्वारा हस्तक्षेप होता है तभी इसका निर्माण है वो होता है। जैसे कि ग्लास है, ग्लास आपको पता है कि अर्थ के ऊपर ऐसे नहीं पाया जाता है नॉर्मली, उसको भी कहीं ना कहीं बनाया जाता है। जो हम कांच वगैरह यूज़ करते हैं, मिरर वगैरह, उसको भी अर्थ के ऊपर नॉर्मली नहीं पाया जाता, वो उसको भी एक्चुअली काफ़ी सारे केमिकल्स हैं, सैंड वगैरह हैं, इनको मिक्स करके बनाया जाता है। तो वही बात यहाँ पे है कि जो हेक्सावेलेंट क्रोमियम है वो मैन मेड एक्टिविटीज़ से बनता है बेसिकली और बहुत रेयर पाया जाता है ये। और जो ट्राईवेलेंट क्रोमियम होता है वो जहरीला नहीं होता है। तो अभी जो जहरीलापन फैल रहा है वो ध्यान रखना है कि हेक्सावेलेंट क्रोमियम से ही फैल है वो रहा है। नेक्स्ट जो देखते हैं आर्टिकल वो है स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी प्रीपेयर्डनेस के बारे में। तो देख लेते हैं क्या है state energy efficiency preparedness index के बारे में। देखो ये इंडेक्स है, ये बेसिकली जारी किया गया है energy efficiency bureau of energy efficiency plus alliance for an energy efficiency economy के द्वारा। तो ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी है कि state energy efficiency preparedness index है वो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, इसके साथ ही अलायंस ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो इकोनॉमी है उन दोनों के द्वारा मिलकर जारी है वो किया जाता है। एक फैक्ट तो यहाँ पे बन जाता है प्रीलिम्स के लिए। बात करें दूसरी की, दूसरा फैक्ट ये है कि अगर नेशनल लेवल पे इस इंडेक्स को बनाया जाता है तो नीति आयोग और ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी है वो मिलकर यहाँ पे काम है वो करते हैं। तो दोनों ही चीज़ें हमें ध्यान रखनी है कि नेशनल लेवल पे जब ये इंडेक्स बनाया जा रहा है तो नीति आयोग भी यहाँ पे एंट्री है वो कर लेता है। तो ये दोनों फैक्ट्स एक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और दोनों को ही हमें एग्जाम में थोड़ा ध्यान है वो रखना है।
चलते आगे देखते हैं। आगे जो इसका इंपॉर्टेंट फीचर की बात करें कि इसमें इंडेक्स में किन किन चीज़ों का यूज किया जाता है, क्या होता है। देखो बेसिकली जो state energy efficiency preparedness index है, इसमें एनर्जी को एक एफिशिएंस बनाने के लिए क्या क्या स्टेप उठाए जा रहे हैं और कौन कौन से स्टेप हैं वो उठाने हैं, क्लाइमेट चेंज का क्या इफेक्ट पड़ रहा है, उन सारी चीज़ों को यहाँ पे कंसिडर है वो किया जाता है। मतलब नेशनल एनर्जी एफिशिएंसी जो इंडिकेटर्स हैं उनको भी यहाँ पे यूज किया जाता है। इसके साथ जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है और जो जो एनर्जी एक्सेस हो रहा है लोगों के द्वारा कि भाई कितनी एनर्जी लोग एक्सेस कर पा रहे हैं, एनर्जी सिक्योरिटी कैसी है, उन सब के टारगेट को ये देखता है और उन सब के डाटा को यहाँ पे यूज हो किया जाता है। मतलब पूरा डाटा प्रिपेयर किया जाता है एनर्जी एफिशिएंसी के लिए और फिर ये इंडेक्स बेसिकली बनाया जाता है। तो ये कुछ फीचर्स है वो ध्यान रखना है। बेसिकली इंपॉर्टेंट इसमें यही है कि किसके द्वारा ये इंडेक्स है वो पब्लिश किया जाता है। तो हमें ध्यान रखना कि बात state energy efficiency preparedness index की है तो वो bureau of energy efficiency plus alliance for energy efficiency economy के द्वारा, और जब नेशनल लेवल पे इंडेक्स बनाया जा रहा है तो नीति आयोग और ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी मिलकर इसको बनाते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है उसमें एक्चुअली कुछ ज़्यादा फैक्ट तो नहीं थे, बट आपको बता दूं उसमें एक्चुअली कोलबेट मीथेन का नाम था एक तो, और एक था सेल गैस। तो एक बार दोनों के बारे में हम जान लेते हैं। कंटेक्स्ट ये था तो आपको बता देता हूँ कि गवर्नमेंट ने भी नई हाइड्रो एक्सप्लोरेशन पॉलिसी लॉन्च की है, हेल्प पॉलिसी है वो आई थी नहीं, जिसके बारे में हमने बहुत बार डिस्कस वो किया है। तो उसी में इन दोनों वर्ड्स का यूज़ था, तो एक बार मैंने सोचा कि देख लेते हैं कि है क्या। देखो कोलबेड मीथेन का मतलब ये होता है कि जब हम कोयले की माइनिंग करते हैं ना तो उस दौरान मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है, तो वो तो होगी कोलबेड मीथेन, सीधा सीधा मतलब आप देख सकते हो। तो एक तरीके से ये अनकन्वेंशनल फॉर्म है नेचुरल गैस की, तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान है वो रखनी है। जब कोयले का प्रोडक्शन करते हैं उस दौरान ये गैस वो प्रोड्यूस होती है, तो वहाँ से इसको एब्जॉर्ब है वो किया जाता है। बात करें हम सेल गैस की, तो सेल गैस क्या होती है, जैसे ये मान लो कि ये अर्थ है हमारी, अर्थ के अंदर क्या है आपको पता है रॉक है, जगह जगह पे चट्टाने हैं, ऐसे इन चट्टानों के बीच में जो जगह है ना वहाँ पे ये पाई जाती है सेल गैस। तो इसको निकालने के लिए क्या है कि काफ़ी सारी मशक्कत करनी पड़ती है और नई एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज है वो करना होता है। बट इसके फीचर्स बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि सेल गैस होती है वो भी एक तरीके से अनकन्वेंशनल फॉर्म ही है नेचुरल गैस की, बट एक तो ये सस्ती बहुत होती है, कलरलेस होती है और नेचुरल गैस तो है ही है, इसके साथ लाइट मतलब बहुत लाइट वेट होता है इसका कंपेयर टू एयर, तो इससे क्या होता है खतरा कम होता है। अगर ये फैल भी जाए तो हवा में उड़ जाती है, तो इससे वहाँ पर कोई भी आग वगैरह नहीं लगती है। इसके साथ ही जब इसको जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन होता है, जिससे ग्रीन हाउस गैस एमिशन बढ़ता है, वो भी कहीं ना कहीं बहुत हद तक कम है वो होता है। तो इसीलिए आज के टाइम पे देखा जाए तो सेल गैस का बहुत बड़ा स्कोप है और इंडिया के काफ़ी सारे एरिया में सेल गैस वो पाई जाती है। इसके बारे में यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था। और इसी के साथ आपको बता दूं कि यूएसए में भी सेल गैस के भारी मात्रा में भंडार है वो पाए जाते हैं। तो ये कुछ दो टर्म्स थी वो हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आया है गौफेन 11 के बारे में। तो गौफेन 11 है क्या? देखो गौफेन 11 है वो बेसिकली चाइना का एक सैटेलाइट है, तो थोड़ा हमें पता होना चाहिए किससे रिलेटेड ये सैटेलाइट है वो लॉन्च किया गया है। देखो बेसिकली है ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है, चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया है। मतलब आपको सीधा सीधा बताऊं तो high resolution earth observation project है, मतलब अर्थ को ऑब्जर्व करने के लिए सैटेलाइट वो लॉन्च किया गया है। बहुत ही अच्छी इसकी क्वालिटी है, कैपेसिटी है, वो बिल्डअप है वो की गई है। काम इसका ये होगा कि लैंड का सर्वे करना, अर्बन प्लानिंग में हेल्प है वो करेगा। इसके साथ जब भी कोई डिजास्टर आ जाए फ्यूचर में तो उससे निपटने के लिए डाटा प्रोवाइड करेगा। एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर किसी से डेवलपमेंट करना है तो उसके लिए अपना डाटा वगैरह देगा। रिमोट सेंसिंग के सारे काम इसके द्वारा किए जाएंगे। तो बस ये ध्यान रखना कि गाओफेन 11 सैटेलाइट है वो चाइना का एक सैटेलाइट है। न्यूज़ में था तो इतना ही इंपॉर्टेंट बहुत हो जाता है। नेक्स्ट जो आर्टिकल हुआ है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि अभी जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल है वो लेने की बात है वो कही है। तो हम देखेंगे कि भाई जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल है वो क्या है, कैसे ये काम है वो करने वाला है। देखो आपको बताऊं कि डिफेंस जो मिनिस्ट्री होती है उसके अंदर एक अलग से काउंसिल है जिसका नाम है डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल। ये DAC या फिर ये डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, इसका बेसिकली काम ये होता है कि इंडिया आपको पता है देखो बाहर से काफ़ी सारे वेपन वगैरह है वो इंपोर्ट करता है, मतलब प्रोक्योरमेंट वगैरह के काम है वो इंडिया के द्वारा किए जाते हैं। अब उनमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। अब हो सकता है कि जल सेना को कुछ अलग तरह के विमान या आप बोल सकते हो कि उनको कुछ अलग तरह की चीज़ें चाहिए होती हैं, अलग इक्विपमेंट चाहिए, थल सेना को कुछ और चीज़ें चाहिए, और आप बोल सकते हो कि एयर स्टेशन या वायुसेना को कुछ और तरह की चीज़ें चाहिए। मतलब तीनों जो हमारी फोर्स है आर्म फोर्स, इनको कुछ ना कुछ अलग अलग तरह की चीज़ें चाहिए होती हैं। अब उनमें डिले ना हो, अगर देखो तीनों आपस में मिलकर कहेंगे कि भाई मेरे को ये चीज़ चाहिए तो उसमें इश्यू हो सकता है, कोई कहेगा नहीं हमारे वाली चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये हमें चाहिए वो चाहिए। तो इसलिए डिफेंस से संबंधित कोई भी इंस्ट्रूमेंट वगैरह या कुछ भी प्रोक्योरमेंट वगैरह करना हो तो वो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा किया जाता है। मतलब बिना किसी देरी के ये जो काउंसिल है ये तुरंत जो इंस्ट्रूमेंट वगैरह होते हैं उनको प्रोक्योर है वो कर लेती है। ये बेसिकली इसका काम है वो किया जाता है। तो प्रोक्योरमेंट की प्रोसीजर को ईजी बनाने के लिए इसका निर्माण है वो किया गया था। इसके जो हेड या बोल सकते हो चेयरमैन होते हैं वो होते हैं हमारे डिफेंस मिनिस्टर। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है प्रीलिम्स के नजरिए से, चेयरपर्सन की बात जब यहाँ पे आती है तो। अभी कंटेक्स्ट क्या है कि गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया है कि क्यों ना हमारे देश के जो प्राइवेट फर्म है बड़े बड़े उनको इनवाइट किया जाए और उनको एक्चुअली थोड़ा मतलब पार्टनरशिप का मौका दिया जाए कि भाई वो वर्ल्ड की जो बड़ी बड़ी डिफेंस की जो कंपनी है ना, मतलब जो डिफेंस के इंस्ट्रूमेंट वगैरह बनाती है, गन वगैरह कुछ भी हो जाए, उनके साथ वो कोलेब्रेशन करें, जॉइंट वेंचर स्टेब्लिश करें, ताकि उनके साथ वो अगर काम करेंगी तो उनको एक तो क्या स्किल मिलेगी, इसके साथ ही उनको नई टेक्नोलॉजी का भी नॉलेज है वो होगा। अब देखो अगर इंडिया की कोई कंपनी है उसको अगर स्किल मिल रही है, नई टेक्नोलॉजी मिल रही है, तो क्या होगी, वो खुद भी धीरे धीरे उस मामले में एक्सपर्ट हो जाएगी और फिर धीरे धीरे वो खुद की अपनी अलग से फैक्ट्री या मतलब अपने अलग से काम वो करने लग जाएगी, जिससे फ़ायदा ही होगा कि इंडिया के अंदर है ना एक तो टैलेंट तो आएगा ही आएगा, इसके साथ ही डिफेंस जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं या गन वगैरह कुछ भी आप मान लो, इनको बनाने का एक माहौल तैयार हो जाएगा। मतलब इनकी भी इंडिया में इंडस्ट्री लगना शुरू हो जाएंगी, जिससे इंडिया को बाहर से इंस्ट्रूमेंट वगैरह वो नहीं खरीदने होंगे, इंडिया सारे काम इंडिया के अंदर ही कर लेंगे। तो ये बेसिकली गवर्नमेंट का एक मोटो है। गवर्नमेंट चाह रही है कि भाई इंडिया की जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्री है वो बाहर की जो फॉरेन इंडस्ट्री होगी बाकी जो कि डिफेंस इक्विपमेंट वगैरह बनाती हैं उनके साथ मिलकर काम करे, ताकि वहाँ से इंडिया को स्किल भी मिलेगी और काफ़ी बेनिफिट होने वाला उस चीज़ का। तो इसीलिए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल है वो लाया गया है, ताकि हमारे देश की प्राइवेट जो फर्म है वो फॉरेन कंट्रीज़ के जो फॉरेन जो कंपनीज है उनके साथ कोलेब्रेशन करे डिफेंस मामले में और वहाँ से इंस्ट्रूमेंट वगैरह खरीदने खरीदने में नहीं, मतलब वहाँ पे प्रिपेयर करने में हेल्प करे। इसका बेनिफिट इंडिया को टैलेंट मिलेगा। इसके साथ ही एक टाइम क्या होगा कि इंडिया डिफेंस इंस्ट्रूमेंट वगैरह बाहर से नहीं खरीदेगा, खुद ही अपने देश में बनाएगा। तो ये एक बेनिफिट यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट देखो जो आर्टिकल है ना वो एक्चुअली साइंस एंड टेक से रिलेटेड है, काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। कंटेक्स्ट तो कुछ आपको बता दूं, कंटेक्स्ट ये है कि एक जो ब्लैक होल है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया। तो सबसे पहले हम ब्लैक होल के बारे में जान लेते हैं कि ब्लैक होल होता क्या है। देखो ब्लैक होल ये होता है, आपको बहुत सीधा सीधा मतलब बताऊँ तो जैसे हम काफ़ी लिबरल एग्जाम्पल लेके चलते हैं, जैसे कि कोई भी चीज़ है, ये मान लो कि ये यहाँ पे एक बुक रखी हुई है और आप यहाँ हो, अगर आपको ये बुक देखनी है अंधेरे में तो आपको क्या करना होगा, यहाँ से आप क्या करोगे, कोई भी लाइट है वो इस बुक पे डालोगे, तभी तो क्या होगा, आज जो लाइट आ रही है वो इधर सबसे पहले आपकी आंखों से इधर आएगी और यहाँ पे टकरा के और फिर आपको ये इसका जो प्रतिबिंब आप बोल सकते हैं, जो इसकी इमेज है वो आपकी आंखों में मिलेगी। मतलब जो यहाँ पे बुक थी ना इसके रिफ्लेक्ट में ही आपको कुछ ना कुछ चीज़ें दिखाई देंगी, अदरवाइज अगर यहाँ पे कोई बुक नहीं होगी तो आपको कुछ नहीं दिखेगा। तो इसका मतलब हुआ क्या कि यहाँ पे जो बुक है वो अवेलेबल है और उसकी आपकी जो भी लाइट है वो रिफ्लेक्ट हुई तभी आपको कुछ दिखा। ये बेसिकली कॉन्सेप्ट वो यहाँ पे यूज़ है वो किया जाता है। ये कॉन्सेप्ट आपको पता है, हमने डेली लाइफ में हम यूज़ है वो करते हैं। अब कई बार क्या होता है कि अगर ये मान लो कि यहाँ पे बुक की जगह कुछ ऐसी जगह हो, मतलब बहुत गहरी जगह हो कि इसमें लाइट वापस रिफ्लेक्ट हो ही ना, आपने यहाँ से लाइट भेजी वो लाइट सीधी इसके अंदर से ही चली गई तो आपको कुछ नहीं दिखेगा। तो वो कंडीशन होती है एक तरीके से बताऊँ तो ब्लैक होल की। अब होता क्या है, हम स्पेस के नजरिए से इसे देखते हैं। स्पेस में जैसे आप ये मान सकते हो कि कोई भी ये मान लो बड़ा सा एक स्टार था, अब धीरे धीरे आपको पता है कि स्टार की भी एक वैलिडिटी होती है, लाइफ होती है। ये मान लो कि 100 साल एग्जाम्पल बता रहा हूँ, वैसे तो बहुत लंबी लाइफ होती है। एक टाइम के बाद क्या होगा, स्टार खत्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अब इसकी जो भी इसका मास है ना वो एक जगह इकट्ठा हो जाएगा, बहुत हाई ग्रेविटी। ये मान लो कि इतनी दूरी में इसका सारा मास है वो इकट्ठा हो गया। अब होगा क्या, इस मास में इतने में सारा इकट्ठा हो गया ये सारा स्टार। अब इस पर आप कोई भी लाइट यहाँ पे रिफ्लेक्ट करोगे तो वो लाइट क्या है, इससे रिफ्लेक्ट होगी नहीं, मतलब वो इसके अंदर से चली, इसके अंदर ही एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो ये बेसिकली कॉन्सेप्ट होता है ब्लैक होल का। तो मैंने आपको बता दिया ब्लैक होल का मतलब एक तरह से काला होल हो गया, इसके अंदर कोई भी लाइट गई वो वापस आती नहीं है, कुछ भी गया बस इसके अंदर गायब हो गया, क्योंकि इसकी जो ग्रेविटी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, इतनी ज़्यादा ग्रेविटी होती है कि सनलाइट है कुछ भी है उसको एब्जॉर्ब कर लेती है, बस रिफ्लेक्ट नहीं करती। जब तक रिफ्लेक्ट नहीं करेगी तब तक हमें थोड़ी दिखेगा कुछ भी, इसीलिए इसको बेसिकली ब्लैक होल के नाम से जाना जाता है। अब कंटेक्स्ट ये है कि हमारी जो सोलर सिस्टम है ना, इसके अंदर बेसिकली एक ब्लैक होल है जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है। तो वो नाम आपको देता हूँ, नाम इसका वो है साजिटेरियस। तो ये साजिटेरियस एक ब्लैक होल है बेसिकली हमारी जो आकाशगंगा बोल सकते हो कि हमारा जो सोलर सिस्टम है उसमें ये ब्लैक होल क्या है, इसके पास से भी एक ग्रह गुजरा था जिसका नाम है S2 planet. अब ये S2 planet जो ही इसके पास से गुजरा ना, तो S2 planet की जो कुछ एनर्जी थी ना वो इसे साजिटेरियस जो भी साजिटेरियस जो था ना ब्लैक होल, इसने एब्जॉर्ब कर ली कुछ एनर्जी, लगभग 5-10% के आसपास एनर्जी थी वो एब्जॉर्ब कर ली। तो इससे ये सिद्ध होता है कि आइंस्टीन ने एक थ्योरी दी थी। आइंस्टीन ने ये कहा था कि कोई भी ब्लैक होल होता है उसके पास से अगर कोई भी चीज़ गुजरती है, कोई भी जैसे सन हो, स्टार, कुछ भी गुजरे उसके पास से, तो वो उसकी एनर्जी को एब्जॉर्ब है वो कर लेता है। तो ये बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट था। तो आइंस्टीन की थ्योरी यहाँ पे सफल है वो हो जाती है। तो उसके बारे में यहाँ पे थोड़ा डिस्कस है वो किया गया है। तो थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ ब्लैक होल वगैरह के बारे में, तो मैंने आपको बता दिया, और भी जो फैक्ट्स वगैरह हैं। तो ब्लैक होल में आप दो तीन चीज़ें ये देख सकते हो कि एक तो ब्लैक होल की ग्रेविटी बहुत ज़्यादा होती है, इतनी तेज़ ग्रेविटी होती है। जैसे कि और एग्जाम्पल बताता हूँ आपको, अर्थ के ऊपर क्या होता है, ये मान लो हमारी अर्थ है, अर्थ के ऊपर हम कोई भी चीज़ ऊपर उछालते हैं तो वो चीज़ कुछ दूर ऊपर जाती है फिर वापस नीचे आती है। क्यों? क्योंकि हमारी ग्रेविटी है अर्थ की, वो उसे खींच लेती है, तो वो चीज़ एक टाइम के बाद बाहर नहीं जा पाती। तो ये हो गई ग्रेविटी। अब ये मानो कि अर्थ की ग्रेविटी बहुत ज़्यादा हो, ये मान लो कि अभी जो ग्रेविटी है उससे कई लाखों गुना ज़्यादा ग्रेविटी हो, तो क्या होगा, हम कोई चीज़ ऊपर फेंक ही नहीं पाएंगे, वो तुरंत ही नीचे चली जाएगी। हम भी इसके अंदर मतलब एक तरीके से एक खड्डा सा बन जाएगा, तो उसमें सारी चीज़ें समाती जाएंगी। ऐसे ये मान लो कि ऐसे लगेगा कि इसमें सब कुछ समा गया, सब कुछ इसी के अंदर खत्म हो गया, तो वो वाली कंडीशन होती है ब्लैक होल। तो अभी जो हमारे स्टार सिस्टम में था उसके बारे में यहाँ पे तो जो चीज़ें थी, तो आपको ये ध्यान रखना है कि एक तो ये साजिटेरियस है, ये क्या है, साजिटेरियस है वो हमारी जो मिल्की वे गैलेक्सी है उसके अंदर ही एक ब्लैक होल है बीचों बीच, तो ये हमें ध्यान है वो रखना है बेसिकली। अब हम बात करें यहाँ पे गैलेक्सी की और जो हमारा सोलर सिस्टम है उसकी, तो थोड़ा उसको हम देख लेते हैं। देखो एक गैलेक्सी होती है ना, उसमें बहुत लाखों अरबों स्टार हैं वो होते हैं और बहुत सारे पिंड और भी तरह की गैसें वगैरह इसमें पाई जाती हैं। जैसे हमारी जो आकाशगंगा है, मिल्की वे गैलेक्सी है, वो कुछ ऐसी ऐसी शेप की है, मतलब सर्पिलाकार उसकी शेप आप देख सकते हो। और इसके बीचों बीच के अंदर जो यहाँ पे मैंने दिख रहा आपको, ये बेसिकली यहाँ पे जो ब्लैक होल है वो है। इस ब्लैक होल का नाम क्या है, साजिटेरियस। ये आपको ध्यान है वो रखना है कि साजिटेरियस है क्या। अब हम बात करें हमारे जो सोलर सिस्टम की, तो जो हमारी ये गैलेक्सी है मिल्की वे गैलेक्सी, इसके अंदर छोटा सा पार्ट है। आपको ये स्टार देखना है, मान लो इतना छोटा सा हमारा सोलर सिस्टम है और इस सोलर सिस्टम के अंदर हमारी अर्थ है वो एक छोटी सी और भी है, तो मतलब बहुत छोटा पार्ट हो जाता है। गैलेक्सी है उसमें बहुत सारे सोलर सिस्टम होते हैं एक गैलेक्सी के अंदर, और उस गैलेक्सी के अंदर बहुत सारे सोलर सिस्टम है और हर सोलर सिस्टम में बहुत सारे ग्रह या प्लेनेट भी होते हैं। उसी तरह का हमारी जो सोलर सिस्टम है उसके अंदर आपको पता है कि पहले 9 प्लेनेट थे, अभी 8 प्लेनेट है वो कर दिए गए हैं। तो ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी कि सोलर सिस्टम क्या है, प्लेनेट क्या है, गैलेक्सी क्या है। ये मान लो कि प्लेनेट ये है, सोलर सिस्टम कुछ ऐसे होगा, और बात करें गैलेक्सी तो वो कुछ और भी बड़ा होगा। अब आपको समझ में आ जाएगा सारा सीन की गैलेक्सी है वो बहुत बड़ी होती है। एक गैलेक्सी के अंदर बहुत लाखों करोड़ों हैं वो सोलर सिस्टम होते हैं, और एक सोलर सिस्टम के अंदर बहुत सारे प्लेनेट है वो होते हैं बेसिकली। तो ये सारा फंडा आपको क्लियर है वो हो गया है। तो इसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया था। तो आपको दो चीज़ें मैंने आपको बताया, एक तो साजिटेरियस ध्यान रखना है कि वो क्या है, इसके साथ ही आपको ये ध्यान रखना है कि S2 जो प्लेनेट था वो साजिटेरियस जो ब्लैक होल था, ये मान लो कि ये ब्लैक होल है, इसके पास से गुजरा, तो क्या हुआ कि जो S2 planet था इसकी एनर्जी थी कुछ, वो यहाँ पे साजिटेरियस ब्लैक होल ने एब्जॉर्ब कर ली। तो आइंस्टीन की जो थ्योरी थी रिलेटिव वाली, वो सारी यहाँ पे कंफर्म है, एक तरीके से सही है वो हो जाती है कि भैया ब्लैक होल है वो एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये थी आज की हमारी डिस्कशन। तो फिलहाल के डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for discussion.